तो चलिए आज के क्लास में हम लोग स्टार्ट करते हैं पदखंड। गोधूली हिंदी जो है class 10th का उसका पदखंड है ये, और उसका पार्ट दो का पार्ट टू है, यानी कि लास्ट पार्ट है जिसमें हम लोग जानते हैं कि इसके ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव क्वेश्चन को हम लोग पढ़ेंगे। और कवि का नाम क्या है जी? रसखान। तो चलिए इस चैप्टर से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उसको समझ लेते हैं और उसके सब्जेक्टिव क्वेश्चन नीचे लिखवा दिए जाएंगे, जिसे आप नोट कर लेंगे। टोटल मात्र पांच ही प्रश्न है आपके किताब में सब्जेक्टिव का। पहला प्रश्न है हमारा ऑब्जेक्टिव का, कवि ने माली मालिन किसे कहा है? बहुत सुंदर, राधा कृष्ण को। दूसरा प्रश्न है, रसखान के रचना काल के समय किसका राज्यकाल था? कौन सा मुगल वंश था वो? जहांगीर। अगला प्रश्न है, प्रेम रसखान ने प्रेम ऐनी किसे कहा है? तो प्रेम ऐनी श्री राधिका यानी राधा को कहा है। तो यहां पे सी नंबर ऑप्शन राधा को टिक करेंगे। चार नंबर प्रश्न है, निम्न में कौन सा ग्रंथ रसखान का है? अब यहाँ पे देखिए चार ग्रंथ का नाम है, उसमें से बताना है किसको, किसने लिखा है? रसखान ने लिखा है। पहला है जपू जी, याद है पिछला चैप्टर गुरु नानक जी ने लिखा था इसको। बी है प्रेम वाटिका, तो हमारा ऑप्शन यहीं पे सही हो जाएगा बी नंबर ही। प्रेम वाटिका को ही किसने लिखा था? रसखान जी ने। पांच नंबर प्रश्न है, रसखान जी किसकी भक्ति किया करते थे? राधा और कृष्ण का। तो खैर ऑप्शन में राधा नहीं, केवल क्या है? कृष्ण है, तो आप कृष्ण को टिक करेंगे। अगला प्रश्न है, इन मुसलमान हरिजन पे कोटिन हिंदू वारिये, यह कवि, यह कवि के लिए किसने कहा था? भारतेंदु हरिश्चंद्र ने कहा था। देखिए अगर चैप्टर को अच्छे से आप समझ लेते हैं ना तो ये क्वेश्चन कोई मायने नहीं रखेगा, ऑटोमेटिक आप बना लेंगे, बस चैप्टर को अच्छे से समझना है। सात नंबर है, रसखान द्वारा रचित ग्रंथ कौन सा है? प्रेम वाटिका। किस उसने उन्हें कौन सा ग्रंथ लिखा है जी? प्रेम वाटिका। अगला प्रश्न है, रसखान के इष्ट थे, इष्ट मतलब वो अपना देवता किनको मानते थे? भगवान श्री कृष्ण को। नौ नंबर प्रश्न है, सुजान रसखान के रचनाकार कौन है? रसखान, क्योंकि आप लोग पढ़े थे तो बताए ना कि दो याद रख लीजिएगा, एक था प्रेम वाटिका और एक क्या था? सुजान रसखान, जिसके रचनाकार कौन है जी? रसखान जी हैं। दस नंबर प्रश्न है, रसखान को गोस्वामी विट्ठलनाथ ने किस मार्ग में दीक्षा दी? पुष्टि मार्ग में। कौन से मार्ग में जी? पुष्टि मार्ग में। बहुत अच्छा। ग्यारह नंबर प्रश्न है, रसखान किस प्रकार की रचना में सिद्ध थे?
सवैया में। किसमें? सवैया में सिद्ध थे। एक लाइन था उसमें पैराग्राफ नंबर दो में, पेज नंबर 114 में, कि रसखान सवैया छंद में सिद्ध थे। अगला प्रश्न है, सवैये में रसखान की कैसी आकांक्षा प्रकट है, मतलब कौन सी इच्छा रखते हैं? ऑप्शन नंबर ए है मुक्ति की, बी है भगवत भगवान की प्राप्ति की, सी है ब्रजभूमि में निवास करने की, और डी है स्वर्ग प्राप्त करने की। क्या है? ब्रजभूमि में निवास करने की, क्योंकि ब्रजभूमि में ही भगवान श्री कृष्ण रहते थे। उनको भगवान नहीं, कृष्ण भगवान चाहिए केवल, उसके अलावा उन्हें किसी से कोई लगाव नहीं है। रसखान ने चितचोर किसे कहा है? मन को चुराने वाला किसको बोले हैं? हाँ, भगवान कृष्ण को। लकूटी का अर्थ क्या होता है? पढ़े ना कि या लकूटी अरु कमरिया। लकूटी मतलब होता है लाठी, लकूटी मतलब लाठी, चोटी लाठी। आप लोग देखेंगे ना कृष्ण ला, वो गाय चराने जाते तो लाठी उठी लेके जाते हैं। कवि रसखान ने प्रेम बरन किसे कहा है? तो भगवान कृष्ण को। अगला प्रश्न, नंद नंद किसे कहा गया है? कृष्ण भगवान के। नंद के लाल कौन है जी? कृष्ण भगवान। ऐनी का अर्थ क्या होता है? जैसे प्रेम ऐनी श्री राधिका, ऐनी मतलब क्या होता है? तो ऐनी का अर्थ होता है खजाना, यानी प्रेम के खजाना राधा और कृष्ण है। अगला प्रश्न है, प्रेम वाटिका की रचना किस प्रकार की रचना है? प्रेम निरूपण संबंधी, प्रेम निरूपण संबंधी। सुजान रसखान किस प्रकार की रचना है? कृष्ण की भक्ति संबंधी। दोनों के बारे में दिया था परिचय में। बीस नंबर है, कबीर रसखान ने अपने दो पदों में बेमन किसे कहा है? बेमन किसको कहा है वो? अब बेमन मैं का करूं परी फेर के फंद, किसको कहते हैं बेमन? स्वयं को कहते हैं कि अब जो मेरा मन है वो मेरे बस में नहीं है, वो खुद भगवान ने, कृष्ण ने चुरा लिया है। अब बेमन मैं का करूं परी फेर के फंद, मैं इस चक्कर में पड़ गया हूं। तो कवि भक्त के रूप में अपने आप को कहते हैं। अगला प्रश्न है यहाँ पे इक्कीस नंबर, कौन सी कृति रसखान की नहीं है? यहाँ पे अब चार ऑप्शन है, उसमें बताना कौन इनका नहीं है। ए नंबर है प्रेम फुलवारी, बी है प्रेम वाटिका, सी है अष्टधाम, डी है सुजान रसखान। तो याद रखेंगे प्रेम फुलवारी जो इनका नहीं है, बाकी तीनों उनका है। कितना लोग प्रेम फुलवारी मारेंगे प्रेम का बात आ जाएगा, तो प्रेम फुलवारी कहीं वर्णन नहीं हुआ है। बाईस नंबर क्वेश्चन नहीं लिखेंगे क्योंकि ये हो चुका है पहले का। जो क्वेश्चन ना समझाया जाए या दोबारा है उसको मत लिखिएगा आप लोग। अगला प्रश्न है, रसखान किस काल के कवि हैं? तो भक्ति काल। किस काल के कवि हैं? तो भक्ति काल।
अगला प्रश्न है, प्रेम ऐनी श्री राधिका में कितने दोहे संकलित हैं? ध्यान से देखिए, चार दोहे हैं। अरे देखो किताब में पेज नंबर 115 में एक लाइन है, उसके बाद दो लाइन है ना, तो जहाँ पे दो लाइन खत्म होता है वो एगो दोहा कहलाता है। उसी तरह देखिए एक दो तीन चार गो होगा, है ना, आठ गो लाइन है ना, तो दो दो गो लाइन का एगो दोहा है, तो चार गो है। इतिहास कितना लोग आठ गो पे ऑप्शन आठों दे देता है, टिक कर देते हैं। उसके बाद है करील के कुंजन ऊपर वारों के अंतर्गत कितने सवैया संकलित हैं? देखिए उसमें कितने सवैया है, दो है, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन में मैंने सही आंसर लिखा है एक, एक मत लिखिएगा, क्या लिखिएगा, दो है। अगला प्रश्न है, रसखान हिंदी के लोकप्रिय कवि हैं, किस प्रकार के लोकप्रिय कवि हैं? तो किताब में दिया था कि रसखान हिंदी के जातीय लोकप्रिय कवि हैं। कौन से लोकप्रिय कवि हैं जी? जातीय लोकप्रिय कवि। आप उनका परिचय पढ़ेंगे तो उसमें मिल जाएगा। अगला प्रश्न है कि रसखान ने श्री कृष्ण का लीला गान किसमें किया है? सवैयों में, सोरठों में, पदों में, इनमें से सभी। सवैयों में किया है। किसमें किया है? आधुनिक काल के साहित्यकार किनको कहा जाता है? भारतेंदु हरिश्चंद्र। देख लीजिए उसमें लिखा है कि आधुनिक काल के जो रचनाकार हैं वो कौन है? भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं। अगला प्रश्न है, प्रेम वर्ण का अर्थ क्या है? तो प्रेम वर्ण का, प्रेम मतलब प्रेम और वर्ण मतलब होता है जाति या रंग, जाति या, तो यहाँ पे हम कहेंगे प्रेम का रंग, प्रेम का रंग। रसखान का जन्म कब हुआ था? वैसे किताब में नहीं दिया है, लेकिन याद कर लीजिएगा 1533 ईस्वी में नेट से खोजा गया, तो 1533 में इसमें मैंने दे दिया है, ठीक है ना। उसके बाद है, बस इतना ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बाकी सब दोबारा क्वेश्चन आए हैं ज़्यादातर, तो उसको आप लोग मत लिखिएगा। चलिए इसके सब्जेक्टिव क्वेश्चन को आप लोग इसको नोट कर लेंगे और फिर हम तीसरे चैप्टर में मिलेंगे। इस चैप्टर में टोटल पांच प्रश्न हैं, आप लोग अच्छे से इसको लिख लेंगे। और इस तरह हमारा ये चैप्टर समाप्त होता है। फिर मिलते हैं एक नए चैप्टर में, तीसरे पार्ट में। तो आज के लिए इतना ही।